नमस्कार किसान भाइयों, मैं सुरेश मनचंदा लहसुन की नई जानकारी के साथ आया हूँ। सबसे पहले आपको बधाई, मंदसौर मध्य प्रदेश की मंडी में लहसुन ने नए रिकॉर्ड को छू लिया है। जी हाँ, मैं Mandsaur Mandi की बात कर रहा हूँ। Mandsaur Mandi में भाव बत्तीस हजार रुपये प्रति क्विंटल के पार पहुँच गए हैं और हर रोज नया रिकॉर्ड आने वाले दो से तीन दिनों में बनता हुआ नजर आएगा।
ये आप देखने जा रहे हैं दर्शकों, ऊटी क्वालिटी का एक और बहुत गजब का लोड मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो कि इकतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव में आज बिका है। साइज की बात करूँ, साइज मिक्स है, लेकिन माल सूखा हुआ है। बड़े माल की बात करूँ तो ये बड़ा माल इस प्रकार का है और छोटी साइज की बात करूँ तो छोटी साइज भी इसमें देखने को आपको मिलेगी, जो कि इस प्रकार की है, लेकिन माल ठीक ठाक सूखा हुआ है, ये गीला नहीं है और इस प्रकार की कंडीशन बड़े माल की इसमें काफ़ी देखने को मिली है। ये आप देख सकते हैं इकतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव में Mandsaur Mandi में बिकी है ऊटी।
इससे भी बड़ी बात, आज देश के चर्चित न्यूज़पेपर्स और न्यूज़ चैनल्स और उनकी ऑनलाइन वेबसाइट पर लहसुन हेडलाइन के तौर के ऊपर छाया रहा। देश के कारोबारी जो चैनल हैं सीएनबीसी, उन्होंने अपनी खबर में बताया है, जो आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, कि Mandsaur Mandi में लहसुन तीन सौ रुपए से पाँच सौ रुपए प्रति किलो बिका है और खुदरा बाजार यानी रिटेल में एक हजार रुपए प्रति किलो तक बिका है। हालाँकि खुदरा में एक हजार रुपए प्रति किलो लहसुन की जानकारी फिलहाल मेरे पास या मार्केट टाइम्स टीवी के पास नहीं है। वहीं आज तक की वेबसाइट पर लहसुन का थोक बाजार भाव चार सौ रुपये प्रति किलो तक लिखा गया है और टाइम्स ऑफ इंडिया, देश की चर्चित जो न्यूज़पेपर एजेंसी है टाइम्स ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर लहसुन का कलकत्ता में भाव पाँच सौ रुपये प्रति किलो बताया गया है। किसान भाइयों, लहसुन की नई फसल सिर पर है, इसका ध्यान रखकर आप अपने स्टॉक को कुछ-कुछ करके निकालते रहें, यानी कि कोशिश करें कि प्रतिदिन पाँच फीसद दस फीसद अपने पूरे स्टॉक में से माल को निकालें, पूरा स्टॉक अपने पास ना रखें। नई फसल के दबाव में लहसुन पर दबाव आगे आने वाले समय में बन सकता है। हालाँकि अभी यह हफ्ता आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जानकारी अच्छी लगी हो तो आगे बढ़ाएँ, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।